Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए SSC CHSL 2019 के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल भी आपके एक शिफ्ट में FIVE YEAR PLAN से क्वेश्चन आया था, आज भी जो है आपसे क्वेश्चन आया है FIVE YEAR PLAN से, क्योंकि मुझे पता चला है कि FIVE YEAR PLAN यानी कि आज आपसे पूछा गया था थर्ड ईयर प्लान से उसका टेन्योर क्या है, ठीक है, टाइम पीरियड क्या है थर्ड ईयर का, थर्ड ईयर प्लान का। तो ये क्योंकि ये एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं कि अभी बहुत सारे शिफ्ट बचे हुए हैं तो क्वेश्चन जो है आपके इस सेक्शन से भी आ सकते हैं। और मेरे चैनल पे भी वही सब टॉपिक्स है जो कि पिछले साल सीएचएसएल में जिन भी टॉपिक से क्वेश्चंस आए थे उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो कंटिन्यूसली बना रहा हूँ और बहुत सारे क्वेश्चंस टॉपिक से आ रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि इस टॉपिक को अच्छे से एक बार देख लेना है। क्या देखना है वो मैं बता देता हूँ। पीडीएफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अभी पाँच से छः शिफ्ट में इस टॉपिक से क्वेश्चन आ जाएंगे। किन शिफ्ट में आएंगे मुझे नहीं पता, लेकिन इस टॉपिक से तो क्वेश्चंस आपके आएंगे। देखिए आपको मेनली पढ़ना क्या है, पढ़ना है आपको कि जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा कि फर्स्ट ईयर प्लान जो है इसका टाइम पीरियड क्या है। तो फर्स्ट की बात हो रही है तो 1951 से लेकर 1956 तक, यानी कि पाँच साल पूरा पूरी कार्यकाल चला था, ठीक है। और ये पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम वालों के लिए है ताकि आप लोग पढ़ लें। तो आपको बेसिकली ये पढ़ना है कि फर्स्ट ईयर प्लान का टाइम पीरियड क्या था, 1951 से 1956 है, ओके। और इस समय देखिए जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर एडिशनल मैंने दिया है इसको आपको पढ़ लेना है। हिंदी मीडियम वाले हिंदी से पढ़ेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश से पढ़ लेंगे। जैसे कि first Indian prime minister Jawaharlal Nehru presented the first five year plan to the parliament of India, यानी कि जब first five year plan start हुआ था उस वक्त के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार ये प्रेजेंट किया था FIVE YEAR PLAN को। दूसरा चीज़ आपको क्या इस पर फोकस करना है कि यहाँ पर देखना है कि वो जो FIVE YEAR PLAN था वो उस पर मेनली फोकस्ड किन चीज़ों पे था। जैसे कि the first five year plan was launched in 1951 which mainly focused in development of primary sector. Primary sector पे जो है फर्स्ट ईयर प्लान में फोकस था प्राइमरी सेक्टर पे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि हम लोग भी ये टारगेट रखते हैं कि इन पाँच सालों में या इन एक सालों में, या अगर हम लोग तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन का तो हाँ इन छः महीना में मुझे ये चीज़ पूरा कंप्लीट करके और इस एग्ज़ाम को क्रैक करना है। उसी तरीके से जो जितने भी FIVE YEARS PLAN बनते थे वो एक टारगेट किया जाता था पूरे नेशनल लेवल पर कि क्या-क्या हमको कंप्लीट करना है, क्या नहीं करना है। तो एग्ज़ाम में आपका जो क्वेश्चन का रेंज होगा जो एसएससी हमेशा पूछता है वो या तो आपसे पूछेगा कि इसका टेन्योर क्या था, तो आपको ये याद करना है, और मेनली आपको याद करना है कि द वो फोकस्ड किस पे था। तो फर्स्ट ईयर प्लान जो फोकस था वो आपका प्राइमरी सेक्टर में था। सेकेंड ईयर जो आपका प्लान था वो आपका था 1956 से लेकर 1961, जब खत्म हुआ तो सेकेंड ईयर प्लान हुआ। और इसमें जो था देखिए the second plan focused on the development of public sector, ठीक है। आपने देखा कि फर्स्ट ईयर में कौन था आपका प्राइमरी सेक्टर, सेकंड जो प्लान बना उसमें आपका फोकस था development of public sector, okay. ये आपका सेकेंड ईयर प्लान में था। थर्ड ईयर प्लान की बात करें तो इसका टेन्योर 1961 से 1966 था। ओके, 1961 से 1966 था। और ये जो था इसमें जो फोकस था towards the defence industry and the Indian army. Okay, ये चीज़ था इसमें। उसके बाद प्लान हॉलीडेज, ये आपका इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ भी सकता है नहीं भी पूछ सकता है, लेकिन फोर्थ ईयर प्लान आप देख लीजिए। और देखिए आज आपके शिफ्ट में यही क्वेश्चन आया है थर्ड ईयर प्लान का, ठीक है, ये बात बोलना मैं भूल गया कि आज आपके क्वेश्चंस यही आए हुए थे कि थर्ड ईयर प्लान का टेन्योर क्या था, ये आपसे क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए थे। ओके, तो नाइनटीन, नाइनटीन सिक्सटी वन से nineteen sixty six शायद सेकेंड ईयर प्लान था या थर्ड ईयर प्लान था, लेकिन यही क्वेश्चंस आपके आए हुए थे एग्जाम में, ठीक। उसके बाद देख लीजिए आप फोर्थ ईयर प्लान आपने देख लिया। फिफ्थ ईयर प्लान देखिए, फिफ्थ ईयर प्लान का टेन्योर क्या था तो 1974 से लेकर 1979 था। एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ दिया हुआ है, इसको आपको पढ़ लेना है एक बार। ओके, उसके बाद रोलिंग प्लान आपको देख लेना। सिक्स्थ ईयर प्लान देखिए, सिक्स्थ ईयर प्लान आपका था 1980 से लेकर 1985 में, और इस वक्त बहुत सारी चीज़ का एस्टैब्लिशमेंट भी हुआ था। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं 12 जुलाई 1982 को जो है नेशनल बैंक फॉर यानी नाबार्ड का आपका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। तो जो चीज़ भी इंपॉर्टेंट है मैंने पूरा यहाँ पर ले लिया है, और ये सारे चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट चीज़ ही मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ इस वक्त। और जो चीज़ भी मैं आपको बोल रहा हूँ पढ़ के जाने के लिए, क्वेश्चंस वहीं से आ रहे हैं और आपको इस पर ज़्यादा फोकस करना है। ओके, उसके बाद देखिए सेवेंथ ईयर प्लान। अब सेवेंथ ईयर प्लान भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी इसका टाइम पीरियड आप देख लीजिए सेवेंथ ईयर प्लान का। एट्थ ईयर प्लान देख लीजिए, एट्थ ईयर प्लान 1992 से 1997 था। उसके बाद नाइन्थ ईयर प्लान देखिए 1997 से 2002 था। ओके, उसके बाद टेंथ आप प्लान देख लीजिए 2002 से 2007 था, और इसमें जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो आपको 8% जीडीपी जो है ग्रोथ करना था और पोवर्टी रेट था उसको कम करने का इसमें ऑब्जेक्टिव था। एलेवेंथ जो था उस वक्त के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे, ठीक है, और 2007 से लेकर 2012। और कल के शिफ्ट में यही क्वेश्चन आया था कि ट्वेल्थ ईयर प्लान जो है इसका टाइम पीरियड क्या था, 2012 से 2017, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके आने वाले शिफ्टों में, तो इसीलिए ये पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लीजिए और आपको टेंशन लेना नहीं है। जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं उसके वीडियोस बनेंगे। नेक्स्ट वीडियोस मैं बनाने वाला हूँ बैटल पे, क्योंकि बैटल पे कल क्वेश्चन आया था प्लासी पे, आज क्वेश्चन आ गया बक्सर पे, इसीलिए हालांकि ये मैंने आपको करवा रखा है चैनल पे, लेकिन फिर से मैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें ऐड करके आपको आपके साथ शेयर करता हूँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.